जय माँ दुर्गे भक्तों 9 अप्रैल से चैत्र नवरात्रि का आरंभ हो चुका है, जिसका समापन 16 अप्रैल को अष्टमी एवं 17 अप्रैल को नवमी के रूप में किया जाएगा।
इन दोनों दिनों कन्या पूजन कर उन्हें उपहार दिए जाते हैं। इस दिन छोटी छोटी कन्या माँ के रूप में भक्तों के घर आती हैं और उन्हें भोजन कराया जाता है। उपहार पैसे देकर उन्हें विदा किया जाता है। ज्योतिष की माने तो नवरात्रि अष्टमी और नवरात्रि नवमी तिथि के दिन माँ दुर्गा का आशीर्वाद पाने के लिए भक्त सच्चे मन से माँ की पूजा करते हैं। मान्यता है कि अगर इस दिन इनमें से कोई एक चीज़ भी अगर कन्याओं को उपहार में दे दी गई तो माता रानी प्रसन्न होकर भक्तों पर अपनी कृपा बरसाती हैं। तो आइए जानते हैं कन्या पूजन में किन प्रकार के चीज़ों को हमें उपहार में देना चाहिए। लाल रंग के वस्त्र, कन्या के पूजन के दौरान उन्हें लाल रंग के कपड़े उपहार में दें। माँ अम्बे को लाल रंग अति प्रिय है। अगर आप लाल रंग के वस्त्र नहीं दे सकते तो लाल रंग की चुनरी भी कन्या को दी जा सकती है। फल, ज्योतिष के अनुसार कन्याओं को भोजन करवाते समय उन्हें एक फल उपहार में अवश्य दें। कहते हैं ऐसा करने से अच्छे कर्मों का फल कई गुना वापस आता है। शास्त्रों में केला और नारियल को शुभ माना गया है। केला भगवान विष्णु को प्रिय है और नारियल देवी जी को पसंद है। मिठाई, कन्याओं को प्रसाद स्वरूप मिठाई जरूर खिलाएं। इस दौरान आप आटे का हलवा, सूजी का हलवा माता रानी को भोग लगा सकते हैं। ऐसा करने से आपका गुरु ग्रह भी मजबूत होगा। नवरात्रि पूजन में कन्याओं को श्रृंगार की सामग्री देना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले श्रृंगार का सामान देवी माँ को अर्पित करें। इसके बाद ये सामग्री कन्याओं को बांटने से माँ दुर्गा प्रसन्न होती हैं। चावल और जीरा, शास्त्रों के अनुसार बेटी को विदा होने के समय उसे विदाई में चावल दिए जाते हैं। उसी तरह कन्याओं को भोजन कराने के बाद विदा करते समय चावल देना चाहिए। चावल।
आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय माँ दुर्गे।